Hello guys, I hope you are doing well. तो आज की वीडियो में हम अपने जो लिसनर्स हैं उनको क्रिएट करेंगे नेटिव साइड और उसको फिर React Native साइड रजिस्टर करेंगे। तो देखते हैं हम नेट इवेंट्स को कैसे यूज़ करते हैं। तो मैं इसको मिनिमाइज़ कर लेता हूँ और इसको हम कर लेते हैं फ्लोट ऑन टॉप। ओके, तो आ, मैं थोड़ा आपको रिकैप भी करा देता हूँ। हमने अपने आ, कुछ फंक्शंस बनाए थे, हेलो वर्ल्ड नाम की एक हमने क्लास बना रखी है और इसमें हमने आ, एक फंक्शन क्रिएट किया था ऐड टू नंबर्स, जो कि ए और बी नाम की वैल्यूज़ ले रहा था, जो हमने पास किया था यहाँ पर। और इसको हमने फिर as a resolver promises use किए थे और इसको हमने रिजोल्व करा दिया था अगर हमारा कोई नेगेटिव इंटीजर नहीं था। अगर नेगेटिव इंटीजर था तो हमने इसको रिजेक्ट कराया था और आपने एरर वाले इसमें इसको यूज़ किया था। तो अगर मैं आपको यहाँ पे पास करा के इसको चेक भी करा देता हूँ, नेगेटिव आएगा और फोर्टी गया तो फोर्टी फाइव आएगा। ओके, तो आज हम क्या करेंगे, जैसे ही यहाँ पे आ, हमारा रिजॉल्व होगा तो हम एक इवेंट्स क्रिएट करेंगे और इस इवेंट्स को हम ट्रिगर करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, या तो मैं क्या कर सकता हूँ कि सेम फाइल में कर दूँ, बट उसके लिए आ, मैं इसको कोड को Github पे डाल दूँगा, आपकी कन्फ्यूज़न ना हो। तो इसके लिए हम एक सेपरेट फाइल बना लेते हैं। तो चलिए एक सेपरेट फाइल बनाते हैं। यहाँ पर हम इस फाइल का नाम रख लेते हैं न्यू फाइल। इस फाइल का नाम रखेंगे हम जैसे कि my events. Okay, my events नाम से हमने एक फ़ाइल बनाई। ओके, ऐसे ही हम ऑब्जेक्टिव सी नाम की भी फाइल बनानी पड़ेगी, my events objective C my events. Okay, एक अब हमने क्या करना है, आ, जैसे आ, ये फंक्शन हमने क्लास बनाई थी हेलो वर्ल्ड की, मैं इसको क्या करता हूँ कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। ओके, इसको कॉपी पेस्ट किया और आपने जो भी आपने आपने स्विफ्ट फाइल का नाम वही रखना है, क्लास का नाम जो आपने फाइल का नाम रखा है जो क्रिएट करते टाइम। तो my events, my events, okay, hello world इसको हटा देते हैं। ऐड टू नंबर्स विद इसका नाम मैं रख देता हूँ with events. Okay, add two numbers with events, perfect. तो इसमें हम प्रोमिसेस का यूज़ नहीं करेंगे, तो मैं इसको हटा देता हूँ रिजोल्व रिजेक्टर को।
ओके, तो हमें यहाँ पे चाहिए अपने इवेंट्स। तो इवेंट्स क्रिएट करने के लिए अब आपको यहाँ पे क्लास का यूज़ करना होगा आरसीटी इवेंट्स एमीटर। तो एनएस ऑब्जेक्ट की जगह आपने यूज़ करना है आरसीटी इवेंट एमीटर। ओके, तो इसके लिए अब आपको जो भी, जब आप RCT event emitter class create करते हैं तो आपको एक मेन क्यू सेटअप करना होता है। उसका काम क्या होता है अब मैं आपको अभी बता देता हूँ। पहले हम अपना क्या करते हैं, एक फंक्शन ओवरराइड करेंगे, रिक्वायर मेन सेटअप क्यू बूलियन, इसको हम रिटर्न कर देते हैं फॉल्स। मतलब जो भी आपकी इस क्लास की एग्जीक्यूशन होगी, आ, ये मेन आपने यूआई थ्रेड्स पे एग्जीक्यूट करवाना है या नहीं करवाना है। अगर आप इसको main execute, main UI threads पे एग्जीक्यूट करवाओगे तो उस केस में आपका यूआई जो इररिस्पॉन्सिव रह सकता है, तो इसलिए मैंने इसको फॉल्स किया। अगर ट्रू, अगर आपकी कुछ प्रायोरिटी है, लाइक आपने कुछ लोकेशन फेच करानी है, तब आप इसको ट्रू कर सकते हो। ओके, तो अब आपने क्या करना है, आ, अपने इवेंट्स को आ, आपने क्रिएट करना है, तो ओवरराइट करेंगे हम सपोर्टेड इवेंट्स। तो इसमें आपने आ, पास करना है अपने इवेंट्स का नाम, जैसे ऑन कैलकुलेट, आप कुछ भी नाम रख सकते हैं, कंप्लीट, और एक रख लेते हैं failure, on calculate failed. Okay, जैसे बस सिंपल आपने क्या करना है, ऑन कैलकुलेट में, ऑन कैलकुलेट में जैसे ही आपका रिजल्ट आया, जो आपने रिजॉल्व की जगह यूज़ किया था, तो आपने यहाँ पे लिखना है सेंड इवेंट विद नेम, आपके जो इवेंट का नाम है, और बॉडी में आपने भेज देना है रिजल्ट, सिंपल रिजल्ट। ओके, ये आपका गया रिजल्ट। अगर एरर आया तो सेम आपने इसको कॉपी किया सेंड इवेंट, तो इस इवेंट का नाम आपका हो जाएगा। ओके, इस आपने इसको करना था यहाँ पे, इस इवेंट का नाम है आपका फेल्ड। ओके, ये है एरर, तो आप इसमें स्ट्रिंग लिख सकते हो, जैसे कि कैलकुलेशन, जो भी आपने पिछले इसमें लिखा था सेम एरर ही लिख देते हैं हम, the result is negative. Okay, simple आपका अब आ, आपने जो माई इवेंट्स नाम की क्लास बनाई है, आपने इसको और उसके मेथड्स बनाए हैं, आपको इसको एक्सपोज करना होगा अपने माई इवेंट्स की ऑब्जेक्टिव सी फाइल में। तो मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। ओके, आपकी क्लास का नाम है माई इवेंट्स, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा माई इवेंट्स। तो एन एस ऑब्जेक्ट्स की जगह आपने लिखना है R C T event emitter, जो कि आपकी आ, एक आपने जो क्लास को इनहेरिट किया है।
ओके, आपने यहाँ पे कर देना सिंपली पास। और आपके जो मेथड्स का क्या नाम है, आपके मेथड्स का नाम है add two numbers with events. तो आपने यहाँ पे पास करते हैं ए बी, आप आपने इसको हटा देना है। ओके, सिंपल आपने आ, यही करना था। और अब आपने क्या करना है, देखिए ये एरर दे रहा है कि आ, जो सुपर क्लास है can not find interface declaration. तो अब आपने यहाँ पे सिंपल क्या करना है, इंपोर्ट करनी है अपनी रिएक्ट की R C T event emitter dot H. अब ये एरर नहीं आएगा। ओके, ये चला गया एरर। अब सिंपल हम इसको करते हैं रन। ओके, ये भी हमारा सेव है। अब जो भी हमारे ये हमारे इवेंट्स हैं हम इसको रजिस्टर करेंगे। आपको पता है ReactNative साइड हम इसको ऐड लिसनर्स करते हैं, जो भी हमारे इवेंट्स का नाम होता है। ओके, हम इसको चेक कर लेते हैं, विदाउट एरर ये चलना चाहिए। ओके, ये 45। अब मैं क्या करता हूँ, इसको कर देता हूँ कमेंट। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, अपने जो आ, फाइल का नाम है माई इवेंट्स, इसको मैं रिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ नेटिव मॉड्यूल से। ओके, परफेक्ट, ये आ गया है। अब आपको क्या करना है, जैसे ये आपने माई इवेंट्स है, आपने इसको अब एक इसका इवेंट एमिटर क्रिएट कर लेना है। तो मैं इसका नाम रख लेता हूँ my events listeners. Okay, new native emitter आपने इसको आ, इसका मेथड है जो ReactNative से, और इसमें आपने पास कर देना my events. Okay, simple. Constructor is not callable. हम अपने native app native app event I guess हमने गलत कॉल कर लिया है। हमने नेटिव इवेंट एमीटर में आ, का यूज़ करना था, तो इसको ओके, ये एरर चला गया। अब सिंपली आपने क्या करना है, यूज़ इफेक्ट का यूज़ करना है, क्योंकि हमें अपने लिसनर रिमूव भी करने होते हैं, वरना वो मेमोरी लीकेज का इशू देते हैं। तो अब आपने क्या करना है, माई इवेंट लिसनर्स, देखिए ये ऐड लिसनर्स नाम का इसमें आपने देखिए ये दिखा भी रहा है स्क्रीन पे, स्ट्रिंग पास करनी है, आपने इवेंट का नाम पास करना है, ये एक कॉल बैक फंक्शन देगा। तो हमारे जो इवेंट्स का नाम है ऑन कैलकुलेट कंप्लीट। ओके, और ये कॉल बैक हमें डेटा देगा, डेटा रिजल्ट।
ओके, और सेम मैं क्या करता हूँ, अगर कुछ एरर आया तब मैं calculate failed error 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 simply अब मेरे को क्या करना होगा, यहाँ पे जो उसका क्लीन अप फंक्शन होता है, मेरे को अपने, अ, जो लिसनर्स है इसको रिमूव करना होगा। लिसनर्स का नाम है ऑन कैलकुलेट कंप्लीट। सिंपल मैं इसको कॉपी पेस्ट करूँगा। ओके, परफेक्ट। अब मेरे को क्या करना है, आ, जो मेरा माई इवेंट्स नाम का ये जो फंक्शन से बना रखा है ऐड टू नंबर्स विद, इसको मेरे को कॉल करना है। तो अब आपने इसको कॉल करने के लिए आ, हम क्या करेंगे, my events dot add two numbers, इसमें सिंपल हम वैल्यू पास करेंगे टेन और ट्वेंटी। अब देखिए इसका जो रिज़ल्ट आएगा, आ, मैं इसको यहाँ पे कॉपी करता हूँ। ये देखिए मेरा रिजल्ट आ गया, मेरा ये जो लिसनर्स, क्योंकि मेरा फंक्शन कॉल हुआ था, जैसे मेरा ये फंक्शन कॉल हुआ है, आप यहाँ पे देखोगे जैसे ये मेरा फंक्शन कॉल हुआ है और मेरे को रिजल्ट मिला है, मैंने सेंड इवेंट कर दिया है जो कि मैंने रजिस्टर कर रखा है अपने यूज़ इफेक्ट में। अगर, अगर कोई एरर आया तो मैं इसको एरर करता हूँ और इसको मैं पास कर देता हूँ। यह देखिए अब आया मेरा ये एरर में, तो मैं इसको अलर्ट भी करा देता हूँ, alert data dot result error dot error, data is not defined, what is okay, यहाँ पे आना था एरर। ये देखिए द रिजल्ट इज़ नेगेटिव, और अगर मैंने यहाँ पे पॉजिटिव भेजा तो ये थर्टी आ गया। तो गाइज हमने आ, आ, जो जावा जो मैं इसको कंप्लीट कर मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। तो गाइज हमने स्विफ्ट में देख लिया है कि ब्रिजिंग कैसे करते हैं, कैसे हम native to React Native side JavaScript side कैसे कम्युनिकेट करते हैं। हमने फंक्शंस बना के देखे, हमने फंक्शंस से कुछ रिजल्ट हमें चाहिए ReactNative साइड वो भी देख लिया है, और साथ में हमने लिसनर्स भी देख लिया है कि नेटिव साइड लिसनर्स कैसे क्रिएट करते हैं और उनको लिसन्स करते हैं अपने ReactNative साइड। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में एंड्रॉयड पार्ट एंड्रॉयड पार्ट को कवर करेंगे। तो गाइज़ अगर आपको इस वीडियो को पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट सेक्शन में आप अपने बता भी सकते हो अगर आपके किसी भी टॉपिक्स में कोई डाउट है। तो गाइज़ अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.